गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं आप लोगों के सामने में plant टिश्यू पर चर्चा करने जा रहा हूँ। आप लोग जान रहे हैं कि इसके पहले वाली क्लास में मैंने टिश्यूज पर चर्चा की थी। टिश्यूज का इंट्रोडक्शन हुआ कि टिश्यू क्या चीज़ होता है। मैंने उसमें बताया था कि एटम और एटम के मिलने से मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होता है और मॉलिक्यूल और मॉलिक्यूल के मिलने से बड़ा कंपाउंड बनता है और कंपाउंड्स के डिफरेंट कंपाउंड्स के कॉम्बिनेशन से फिर सेल का फॉर्मेशन होता है और सेल डिफरेंट टाइप्स के सेल के मिलने से फिर टिश्यूज का फॉर्मेशन होता है, जो टिश्यूज का अपना स्पेशल फंक्शन होता है और फिर वह टिश्यूज मिलकर के टिश्यू सिस्टम बनाता है और टिश्यू सिस्टम मिलने से एक ऑर्गन का फॉर्मेशन होता है और ऑर्गन के कॉम्बिनेशन से ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन होता है। यह ऑर्गेनाइजेशन ऑफ लिविंग बीइंग्स का एक ग्राफ है। इसी ग्राफ के तहत मैंने टिश्यूज पर चर्चा की थी और टिश्यूज हम पर आगे फिर चर्चा करने जा रहे हैं कि टिश्यूज मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। एक होता है वह टिश्यू जो पौधों में पाया जाता है, that is called plant tissue, और दूसरा जो animal सेल्स में पाए जाते, एनिमल्स में पाए जाते हैं, उसको हम वो animal tissue कहते हैं। तो ये दो तरह के टिश्यूज हो गए, plant tissues and animal tissues. अब दोनों की अपनी अपनी दुनिया अलग है। हम लोग इसे अध्ययन की सुविधा के लिए एक एक करके इस पर अध्ययन करेंगे, जिसमें आज हम पहले plant टिश्यू पर चर्चा करेंगे कि plant टिश्यू जो होता है वह plant में पाया जाता है और वो कितने तरह का होता है। तो plant में टिश्यूज मोस्टली दो तरह के होते हैं। एक टिश्यू होता है meristematic tissue और दूसरा होता है परमानेंट टिश्यू। Meristematic tissue का यह कैरेक्टर होता है कि वह डिवाइड करता है और ग्रो भी करता है, अर्थात उसमें सेल डिवीजन भी होती है और वह सेल डिवाइड करके वह डॉटर सेल्स फिर जो है ग्रो करता है। तब जाकर के plant में की जो लंबाई है, चौड़ाई है, मोटाई है, उसमें वृद्धि होती है, यानी पौधे छोटे से बड़े होते हैं। यह meristematic tissues के कारण होता है। और अगर मेरिस्टेमेटिक मेरिस्टेम नहीं होगा पौधों में तो पौधों, पौधे की जो लंबाई है, मोटाई है, वह आगे नहीं बढ़ेगी, उनका वृद्धि नहीं होगा। इसलिए meristematic tissue का बड़ा ही महत्व है।
और यह इतना महत्वपूर्ण है कि plant के जो दो पार्ट होते हैं, एक सूट एंड रूट, एक को सूट सिस्टम कहते हैं, धरती वाले, धरती से ऊपर के भाग को हम लोग सूट सिस्टम कहते हैं और धरती के नीचे के भाग को हम लोग रूट सिस्टम कहते हैं। तो रूट और सूट दोनों का डेवलपमेंट बहुत ही जरूरी है, क्योंकि पौधे रूट से एनर्जी को गेन करते हैं। जो वाटर एंड मिनरल्स है उसे धरती से ही लेते हैं और शूट में क्लोरोफिल होता है, जिसके कारण वह फोटोसिंथेसिस की क्रिया सनलाइट के प्रेजेंस में क्लोरो पत्तियों में करते हैं। तो दोनों ही पार्ट बड़ा ही महत्वपूर्ण है और दोनों ही पार्ट का डेवलपमेंट भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसीलिए यह जो meristematic tissues है, यह plant के स्टेम के जो एपिकल पार्ट है, बिल्कुल कैनोपी पार्ट जिसको कहते हैं, बिल्कुल जिसको फुनगी कहते हैं हम लोग, सबसे ऊपरी भाग जो होता है जिसमें कली छोटे-छोटे पत्तियां होते हैं, वो ग्रो करता है, वहां पर पाए जाते हैं और वहां पर सेल डिवीजन होता है, एक सेल से दो सेल, दो से चार होते हैं और उस सेल के डिवाइड होने से फिर सेल वह ग्रो करता है एनर्जी को लेकर के, और पौधे की लंबाई बढ़ती है, चौड़ाई बढ़ती है। फिर नीचे रूट सिस्टम है, रूट के जो एपिकल पार्ट है, यानी कि जड़ की जो सबसे अग्रभाग है, उस अग्रभाग पर भी यही meristematic tissues पाए जाते हैं, जो कि सेल डिवीजन कर करके और फिर सेल का विकास होता है, यानी रूट सिस्टम का विकास होता है। ऊपर सूट सिस्टम का विकास हुआ हवा में और मिट्टी के नीचे रूट सिस्टम का विकास हुआ ड्यू टू meristematic tissue. अब हम लोग दूसरा टिश्यू, अब यह जो इस meristematic tissue के बाद जो दूसरा टिश्यू है, उस टिश्यू का नाम है <clears throat> इंटरकैलरी meristematic tissue. ये सबसे टॉप पर है, पिक्चर में यहाँ दिया हुआ है, टॉप में एपिकल मेरिस्टेम दिया हुआ है, उसके नीचे इंटरकैलरी मेरिस्टेम दिया हुआ है। आप देख सकते हैं यह इंटरकैलरी मेरिस्टेम इंटरनोड और पत्तियों के बेसल पार्ट पर पाए जाते हैं, जिसके कारण इंटरनोड्स की जो है लंबाई में वृद्धि होती है और पत्तियों के जो बेसल पार्ट है उसमें वृद्धि होती है। अगर यह नहीं होगा तो इंटरनोड का विकास नहीं होगा। तो इस तरह से पौधे का जो एपिकल पार्ट है वहां पर meristematic tissue लगे हैं, एपिकल मेरिस्टेम वह सेल डिवीजन करके और पौधे की लंबाई को बढ़ाता है। वहीं पर जो इंटरकैलरी मेरिस्टेम है, इंटरनोड्स और बेसल जो नोडल पार्ट है उसका विकास करता है, जिससे पौधे की लंबाई जो है और देखने में बहुत अच्छा लगता है।
उसके नीचे पाया जाता है लैटरल मेरिस्टेम। लैटरल मेरिस्टेम वह मेरिस्टेम है जो पौधों के इंटरकैलरी मेरिस्टेम के नीचे, पौधों के निचले भागों में पाया जाता है, यानी कि स्टेम पे पाया जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि पौधों की मोटाई में वृद्धि होती है। पौधे और तने की, सॉरी, पौधे के तने और जड़ यानी रूट और सूट का जो मोटाई है उसकी वृद्धि होती है। इस तरह से पौधा meristematic tissue के कारण, डिवाइड के कारण वह दिन प्रतिदिन उसकी लंबाई, चौड़ाई, मोटाई बढ़ती जाती है और एक समय आता है कि ये कंप्लीट पौधा बन के तैयार हो जाता है, जिसमें फल फूल से पौधे लद जाते हैं। यह हमारा meristematic tissue का फंक्शन हुआ पौधों में। तो आप लोगों को यह meristematic tissue समझ में आ गया होगा। मैं यहाँ पर ये ग्राफ भी बना हुआ है, location of meristematic tissue in plants. नीचे में लैटरल मेरिस्टेम है, उसके ऊपर में यहाँ पर इंटरकैलरी मेरिस्टेम है, यह एपिकल मेरिस्टेम है। इसके डिवीजन से पौधों की लंबाई बढ़ती है, इसके डिवीजन से इंटरनोड की लंबाई बढ़ती है और लेटरल मेरिस्टेम के डिवीजन विकास से क्या होता है कि इसके गर्थ यानी मोटाई में वृद्धि होती है। इस तरह से यही चीज फिर नीचे भी होती है, रूट में भी होता है। रूट का जो मोटा पार्ट होता, होता है, मोटा रूट होता है जो टैप रूट कहलाता है, उसमें लैटरल मेरिस्टेम पाया जाता है। उसके बाद जहां जहां पर से ब्रांचिंग निकलती है वहां पर इंटरकैलरी मेरिस्टेम पाया जाता है और रूट के जो एपेक्स एपिकल पार्ट है उस पर एपिकल मेरिस्टेम पाया जाता है। तो ऊपर और नीचे दोनों यह meristematic tissue पाए जाते हैं, जिसके कारण plant root system and shoot system का विकास होता है। इस तरह से हम लोग देखते हैं कि यह meristematic tissue कितना महत्वपूर्ण है पौधों के लिए और इसके बिना पौधे की जो लंबाई चौड़ाई यानी कि इनहोल जो विकास है यह संभव नहीं है। आशा करता हूं कि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा और इस वीडियो में जो भी कुछ भी कमी आपको नजर आ रही होगी उस, उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका शंका समाधान करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।